Hello friends, welcome back. This is Kriti Verma. Welcome to my channel Biology Byte. तो ये है कंट्रोल एंड coordination का लेक्चर नंबर थर्ड। आज का टॉपिक है coordination in plants, coordination in animals और ह्यूमन। ह्यूमन में और एनिमल्स में coordination कैसे होता है उसे तो हमने डिस्कस कर लिया कि उसमें ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड का रोल होता है, बट जो हमारे plants होते हैं उसमें ना तो ब्रेन पाया जाता है ना ही कोई स्पाइनल कॉर्ड पाया जाता है। फिर उनमें coordination कैसे होता है, जो भी एक्सटर्नल स्टिमुली होते हैं उसके अगेंस्ट वो कैसे रिस्पॉन्स करते हैं plants, क्योंकि उनमें तो ना ब्रेन होता है और ना ही स्पाइनल कॉर्ड होता है जो सिग्नल को भेजेगा तो plants एक्सटर्नल स्टिमुली के अगेंस्ट रिस्पॉन्स करेगा। तो आइए देखते हैं कि plants में कैसे coordination होता है। Coordination in plants, यहाँ आप देखेंगे यहाँ पे फिगर में दिया हुआ है मिमोसा पुडिका, जिसे हम टच मी not कहते हैं और हिंदी में उसे कॉमन लैंग्वेज में छुई मुई कहते हैं। जब भी हम इसको टच करेंगे तो ये श्रिंक हो जाएगा, वो सिकुड़ जाएगा, तो ये रिस्पॉन्स कहलाता है plants के द्वारा। एक्सटर्नल स्टिमुली जो हमारा हैंड होता है, जब भी हम उसे टच करेंगे तो वो सिकुड़ जाएगा। ये plants के द्वारा स्टिमुली का रिस्पॉन्स होता है। तो प्लांट के लिप्स में भी कुछ रिसेप्टर्स होते हैं जिससे ये रिस्पॉन्स होता है, जैसे टच मी not plant का श्रिंक होना, जर्मिनेशन ऑफ सीड, सीड का जर्मिनेशन होना, ये सब रिस्पॉन्स है अगेंस्ट एक्सटर्नल स्टिमुली। हालांकि ये टच मी not plant में जो रिस्पॉन्स होता है वो बहुत ही क्विक होता है। जैसे यहाँ पे आप देखेंगे फिगर में बिफोर इसका लीफ एकदम स्ट्रेट है और जैसे ही इसे टच करेंगे तो ये श्रिंक हो जाएगा। बहुत ही क्विक रिस्पॉन्स होता है। आप लोगों ने भी कभी टच करके देखा होगा, ये बहुत ही क्विक रिस्पॉन्स होता है। और जर्मिनेशन ऑफ सीड, हालांकि ये बहुत स्लो रिस्पॉन्स है, जैसे plants बहुत धीरे-धीरे ग्रो करते हैं, सीड का जर्मिनेशन जो होता है वो बहुत ही स्लो प्रोसेस होता है, पर ये भी रिस्पॉन्स है। तो कुछ रिस्पॉन्स plants में बहुत ही क्विक होता है तो कुछ स्लो होता है। Coordination in plants के टू टाइप्स होते हैं, पहला ग्रोथ डिपेंडेंट और दूसरा ग्रोथ इंडिपेंडेंट। इंडिपेंडेंट में हम देखेंगे तो ये बहुत ही इमीडिएट रिस्पॉन्स होता है स्टिमुलस का, जैसे ड्रॉपिंग ऑफ लीव्स, पत्तों का गिरना पेड़ों से, और touch me not plant on touching it. जब हम टच मी not plants को टच करते हैं तो वो श्रिंक हो जाता है। जो ये ग्रोथ इंडिपेंडेंट होता है वो बहुत ही क्विक और इमीडिएट रिस्पॉन्स होता है, जो हमने अभी डिस्कस करा। और यहाँ पे पहला है ग्रोथ डिपेंडेंट।
इसमें ट्रॉपिक मूवमेंट्स होते हैं जिसके कुछ टाइप्स होते हैं, जैसे फोटोट्रॉपिज्म, इसका मूवमेंट लाइट की तरफ होता है। जियोट्रॉपिज्म इसका ग्रेविटी के तरफ होता है। कीमोट्रॉपिज्म इसका केमिकल्स के तरफ होता है और हाइड्रोट्रॉपिज्म इसका मूवमेंट वाटर की तरफ होता है। एक एक करके इसे हम डिस्कस करेंगे। पहला है फोटोट्रॉपिज्म, इसका मूवमेंट लाइट की तरफ होता है और वो लाइट है सनलाइट। जब भी plants को सनलाइट मिलेगा तो वो उसकी तरफ बेंड हो जाता है। यहाँ आप फोटोट्रॉपिज्म में देखेंगे, यहाँ सनलाइट है तो ये जो plants है उसका ग्रोथ सनलाइट की तरफ बेंड हो गया है, तो इसे हम फोटोट्रॉपिज्म कहते हैं, मतलब लाइट की तरफ इसका ग्रोथ होना। सेकंड है जियोट्रॉपिज्म, ग्रेविटी के तरफ ग्रोथ होना। इसके दो टाइप्स होते हैं, पहला है पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म और दूसरा नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म। जैसे जो हमारे रूट्स का ग्रोथ होता है वो तो ग्रेविटी के साथ साथ होता है, तो इसे हम पॉजिटिव जियोट्रॉपिज्म कहते हैं। और जो हमारे शूट का ग्रोथ होता है वो ग्रेविटी के अगेंस्ट होता है, ग्रेविटी नीचे होती है तो शूट का जो ग्रोथ होता है वो ऊपर की तरफ होता है, तो इसे हम नेगेटिव जियोट्रॉपिज्म कहेंगे। थर्ड है कीमोट्रॉपिज्म। कीमोट्रॉपिज्म में जो भी पॉलेंस होते हैं या फिर केमिकल्स होते हैं उनके तरफ ग्रोथ होना, इसे हम कीमोट्रॉपिज्म कहते हैं। फोर्थ है हाइड्रोट्रॉपिज्म, वाटर के तरफ ग्रोथ होना। जैसे यहाँ पे रूट है वो स्ट्रेट ग्रोथ कर रहा है और यहाँ सेकंड वाले डायग्राम में आप देखेंगे यहाँ पे ड्राई सॉइल है एक तरफ और दूसरे तरफ मॉइस्ट सॉइल है, यहाँ पे वाटर अवेलेबल है, तो यहाँ पे जो रूट का ग्रोथ हो रहा है वो वाटर की तरफ बेंड हो गया है, तो इसे हम हाइड्रोट्रॉपिज्म कहेंगे। अब हम plants के हॉर्मोन्स के बारे में पढ़ेंगे। Chemical compounds which help to coordinate growth, development and responses to the environment. जो भी केमिकल्स कंपाउंड होते हैं हमारे plants में, जो ग्रोथ में हेल्प करते हैं plants को, डेवलपमेंट में हेल्प करते हैं और जो भी एनवायरनमेंट के रिस्पॉन्स होते हैं उसमें हेल्प करते हैं, उसे हम प्लांट हार्मोन्स कहते हैं। प्लांट हार्मोन्स के भी टाइप्स होते हैं। मेन प्लांट हार्मोन्स आर, यहाँ पे फोर टाइप्स के plants हार्मोन दिए गए हैं। पहला है auxin synthesised at shoot tip. जो शूट का टिप होता है वहाँ पे ऑक्सिन पाया जाता है। इसका फंक्शन है हेल्प इन ग्रोथ, क्योंकि शूट के टिप से ही plants का ग्रोथ होता है तो ये वहाँ पे पाया जाता है और ग्रोथ में हेल्प करता है। Phototropism, more growth of cells toward light. Phototropism मतलब लाइट की तरफ ग्रोथ होना है, इसमें भी ऑक्सिन का रोल होता है।
सेकेंड है gibberellins, help in the growth of stem. जो स्टेम का ग्रोथ होता है उसमें ये हेल्प करता है। Cytokinins promote cell division. Plants में जो सेल का डिवीज़न होता है वो साइटोकाइनिन्स की वजह से होता है, यही हार्मोन प्रमोट करता है। फोर्थ है एब्सिसिक एसिड। एब्सिसिक एसिड को स्ट्रेस हार्मोन भी कहते हैं। Inhibit growth, cause wilting of leaves. ये एब्सिसिक एसिड जो है वो ग्रोथ को इनहिबिट करता है। हमारा अगला टॉपिक है chemical coordination in animals. Animals में कैसे केमिकल coordination होता है। हॉर्मोन्स इन एनिमल। हमारे में कौन-कौन से हॉर्मोन्स होते हैं? Hormones, these are the chemical messengers secreted in very small amount by specialized tissues called ductless gland. They act on target tissue या organ usually away from their source. Endocrine system help in control and coordination through chemical compounds called hormones. हमारे बॉडी में जो केमिकल मैसेंजर्स होते हैं, जो एक मैसेज को दूसरे जगह पहुंचाते हैं हमारे डिफरेंट डिफरेंट बॉडी पार्ट्स में, वो हॉर्मोन्स होते हैं। ये हमारा एंडोक्राइन सिस्टम है। नर्वस सिस्टम हमने स्टडी कर लिया है और सेकंड जो हमारा था वो था एंडोक्राइन सिस्टम, उसे हम पढ़ेंगे, जिसमें हाइपोथैलेमस होते हैं, पिट्यूटरी ग्लैंड होते हैं, parathyroid gland, thyroid gland, adrenal gland, pancreas, ovary in female and testis in male. ये जितने भी ग्लैंड्स हैं वो मिलकर एक साथ एंडोक्राइन सिस्टम बनाते हैं। जो हमारा एंडोक्राइन सिस्टम है उसमें बहुत सारे टाइप्स के ग्लैंड्स पाए जाते हैं। उस ग्लैंड से कौन-कौन सा हार्मोन रिलीज होता है और उसका फंक्शन क्या होता है उसे हम देखेंगे। पहला हार्मोन है थायरॉक्सिन। थायराइड ग्लैंड से ये रिलीज होता है। यहाँ पे आप देखेंगे जो यहाँ पे थायराइड ग्लैंड है, यहाँ पे फोर्थ नंबर पे थायरॉक्सिन यहीं से रिलीज होता है। थायराइड ग्लैंड जो होता है वो नेक या थ्रोट रीजन में होता है। इसका फंक्शन होता है regulation of metabolism of carbohydrate, fat और protein. Carbohydrate, fat and protein के मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करता है थायरॉक्सिन। सेकंड है हमारा ग्रोथ हार्मोन, जो कि मास्टर ग्लैंड पिट्यूटरी ग्लैंड से रिलीज होता है, जो इसका लोकेशन है मिड ब्रेन। मिड ब्रेन में ही पिट्यूटरी ग्लैंड पाया जाता है। रेगुलेट ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, हमारे बॉडी के ग्रोथ एंड डेवलपमेंट को रेगुलेट करता है। थर्ड है एड्रीनालिन।
ये एड्रीनल ग्लैंड से रिलीज़ होता है। एबव बोथ किडनीज, हमारा जो दोनों किडनीज होता है उसके ऊपर, जस्ट ऊपर एड्रीनल ग्लैंड पाया जाता है। यहाँ आप फिगर में देखेंगे, यहाँ पे हमारा किडनीज होता है और उसी के ऊपर एड्रीनल ग्लैंड पाया जाता है। इसका फंक्शन है regulation of blood pressure, blood pressure को रेगुलेट करता है, हार्ट बीट को, इमरजेंसी हो तो उसमें कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म को रेगुलेट करता है। फोर्थ है सेक्स हार्मोन, जो टेस्टोस्टेरोन मेल में होते हैं और ईस्ट्रोजन फीमेल में होते हैं। जो टेस्टोस्टेरोन होते हैं वो टेस्टिस से रिलीज होता है और ईस्ट्रोजन ओवरीज से। जेनाइटल या लोअर एब्डोमेन एरिया में ये पाया जाता है। चेंजेस एसोसिएटेड विद प्यूबर्टी, हमारे बॉडी में चेंजेस आते हैं ड्यूरिंग प्यूबर्टी, उसे ये मेंटेन करता है टेस्टोस्टेरोन एंड ईस्ट्रोजन। फिफ्थ है इंसुलिन, पैनक्रियाज से रिलीज होता है, स्टमक के नीचे पाया जाता है पैनक्रियाज और इसका काम है reduce and regulate blood sugar level. जो ब्लड शुगर लेवल होता है उसे रेगुलेट करता है insulin. Iodised salt is necessary because, क्यों हमारे लिए आयोडाइज्ड साल्ट ज़रूरी है? Iodine mineral is essential part of thyronine hormone, so it is important that we must consume iodized salt, as in turn it is essential for thyroid gland as it controls carbohydrate, proteins and fat metabolism. For best balance of growth, deficiency of iodine might cause disease called goiter. Iodine जो होता है वो एसेंशियल पार्ट होता है थायरोनिन हार्मोन का, मतलब थायरोनिन हार्मोन के फॉर्मेशन के लिए आयोडीन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, इसीलिए हमें हमेशा आयोडाइज्ड साल्ट लेना चाहिए। अगर हम आयोडाइज्ड साल्ट नहीं लेंगे तो ये हार्मोन की डेफिशिएंसी होगी हमारे बॉडी में और हमें एक डिजीज़ हो जाएगी जिसे हम गोइटर कहते हैं, जिसमें हमारा जो नेक होता है वो स्वेल हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा स्वेल हो जाता है। इसीलिए हमें हमेशा आयोडाइज्ड साल्ट लेना चाहिए। Diabetes cause it is due to deficiency of insulin hormone secreted by pancreas that are responsible to lower या control the blood sugar level. हमारे पैनक्रियाज से जो एक हार्मोन रिलीज़ होती है जिसका नाम है इंसुलिन हार्मोन, वो हमारे बॉडी में ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करती है। अगर इंसुलिन हार्मोन की डेफिशिएंसी हो जाएगी हमारे बॉडी में तो हमारा ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाएगा और हमें डायबिटीज़ हो जाएगी। ट्रीटमेंट है patient have to internally administer injection of insulin hormone which help in regulating blood sugar level.
इसका ट्रीटमेंट ये है कि जो पेशेंट होगा, डायबिटिक पेशेंट जो होता है, उसे उसे इंसुलिन का इंजेक्शन दिया जाता है, जिससे उसके बॉडी का ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहे। So this is all about control and coordination. Control and coordination chapter को हमने ख़त्म कर लिया है। अगर आपको इस लेक्चर में कोई भी डाउट है किसी भी टॉपिक में, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजें। And don't forget to subscribe my channel and also share with your friends. Thank you.